अच्छा तो अस्सलाम वालेकुम watsonsh5.com का मैंने लाइव डिपॉजिट कर दिया था, लाइव withdrawal करने लगे। काफ़ी लोग बोल रहे थे वजाहत भाई क्या ये जो इनका दस डॉलर है वो हम साथ में withdrawal कर सकते हैं या नहीं, तो चीज़ मुझे बताओ और आपके सामने ही करके देखूँगा। वैसे तो नहीं कर सकते होंगे क्योंकि अगर ये दस डॉलर सबको ऐसे ही फ्री में देंगे तो फिर तो कंपनी बंद हो जानी है। अगर इन्होंने चलना हुआ तो ये नहीं देंगे। तो यहाँ पे मैंने तीस डॉलर डिपॉजिट किए थे, अभी मेरे पास बयालीस डॉलर पड़े हुए हैं ना, यानी कि दस इनका और बत्तीस टोटल मेरा हो गया था। तो यहाँ पे भी आप देखो फोर्टी टू पॉइंट एट पड़ा हुआ है, तो लेवल वन मेरा ओपन हो चुका है। लेवल वन वन ओपन तब होगा जब आप थर्टी यू एस डी टी का डिपॉजिट करोगे। तो यहाँ से withdraw पे कैश आउट पे क्लिक करते हैं और यू एस डी टी लिखते हैं। यहाँ पे पहले बयालीस लिख के देखते हैं, क्या पता इनके जो दस डॉलर हैं वो भी withdrawal दे दें। वैसे तो मुश्किल है ये दें, ठीक है। यहाँ से अपना मैं पासवर्ड इनको दे के कैश आउट नाउ करता हूँ। तो भाई इनसफिशिएंट बैलेंस आ रहा है, मीन्स कि ये लोग नहीं देंगे। तो चालीस लिख के भी ट्राई कर लेते हैं, क्या पता भाई दे दें, कुछ भी हो सकता है। अब वैसे तो मेरा ख्याल है कि नहीं देंगे। और आपकी जो इन्वेस्टमेंट है ना और उसका जो commission है सिर्फ आप वही withdrawal कर सकते हो। जो इनका दस डॉलर ये लोग दे रहे हैं वो हम लोग withdrawal यहाँ से नहीं कर सकते हैं। और यहाँ से मैं इनको दोबारा कैश आउट नाउ पे नहीं हो रहा भाई, ठीक है। इनके जो चालीस डॉलर हैं वो withdrawal नहीं हो रहा है। बाकी इसका जो withdrawal है वो विद इन हाफ आवर है, हाफ आवर में आपको रिसीव हो जाता है। तो हम यहाँ से भाई एक काम करेंगे, थर्टी टू ही निकालेंगे और अपना withdrawal लेंगे। यहाँ से इनको पासवर्ड दे देता हूँ मैं, कैश आउट नाउ पे क्लिक करता हूँ। Submit will jump to exclusive. अच्छा तो भाई अभी सबमिटेड हो गया। अब थोड़ी देर में यहाँ पे वेट भी करूँगा कि withdrawal मेरा पास हो जाए। तो withdrawal रिकॉर्ड भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो पेंडिंग रिव्यू में, ठीक है, बत्तीस डॉलर निकले हैं और टाइम वगैरह डेट वगैरह आप सब लोग देख सकते हो। आज की डेट है, ठीक है, आज की टाइम, आज की डेट, टाइम वगैरह आज का, ये सारी चीज़ें आज की हैं। तो जैसे ये withdrawal सक्सेसफुली होगा तो वीडियो को यहीं से रिज्यूम करूँगा। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि अभी कौन-कौन सी एप्लीकेशन के आज मुझे withdrawal आ गए हैं। तो यहाँ पे देखो आप, ये withdrawal पास हो गया सक्सेसफुली, ठीक है। आई प्राइस का withdrawal आ गया, कॉपेल का withdrawal आ गया, watsons का withdrawal आ गया, द हट का withdrawal आ गया। लेकिन द हट में कुछ मेंबर्स ने कंप्लेन की है कि उनको withdrawal नहीं आया, तो इसलिए मैंने उसका लिंक उस वीडियो से हटा दिया है। तो यहाँ से ये इनका withdrawal कंफर्म्ड हो चुका है, ठीक है। बाइनेंस ओकेक्स को ओपन कर लेते हैं, ओकेक्स में देखते हैं हमें withdrawal रिसीव हुआ या नहीं हुआ। तो फिलहाल watsons H five ten dollar दे रही है, जिससे आप फ्री वर्किंग भी कर सकते हो, लेकिन withdrawal के लिए आपने इसमें इन्वेस्टमेंट लाजमी करनी पड़ेगी। तो यहाँ से एसेट्स में जाएंगे और डिपॉजिट हिस्ट्री आप देख सकते हो, उनतीस पॉइंट सेवेंटी सिक्स फ़ीस वगैरह काट के सेवन परसेंट इनकी फ़ीस है मेरे ख्याल में ना, वो सब काट के मुझे रिसीव हो चुका है मेरे ओकेक्स अकाउंट में। बाइनेंस मैंने यूज़ करना है इसलिए छोड़ दिया क्योंकि आप लोगों को पता है सारे ही स्कैमर्स को मेरा U S D T T R C twenty का एड्रेस पता था, जिसकी वजह से मुझ-, मुझे बहुत मुश्किलें हो रही थी, तो वो मैंने अब चेंज कर दिया है। यहाँ से इसका withdrawal कंफर्म हो गया। और एक भाई ने कहा था कि आप withdrawal प्रूफ की वीडियो जल्दी बनाओ, तो भाई इसमें लॉस ही हुआ है मुझे अभी ना, मैंने इकतीस भेजे थे, उनतीस समथिंग आए। तो खैर अब मैं दोबारा रिचार्ज करूँगा इसमें फिफ्टी डॉलर्स का। और commission वगैरह का कोई भाई पूछ रहा था रिचार्ज कैसे करना है, रिचार्ज आपने ऐसे करना है, ट्वेंटी लिखना है, नेक्स्ट करना है।
अब ट्वेंटी के बाद जो भी अमाउंट आपके पास शो होना है इस पेज पर ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन हो, ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो टू हो, आपने उतनी ही यहाँ भेजनी है। मीन्स कि अगर बाइनेंस से भेज रहे हो तो आपने ट्वेंटी पॉइंट ज़ीरो टू भेजनी है, अगर बीस लिखा पाया तो इक्कीस भेजोगे। ये सारी चीज़ें आपने ध्यान से काम करना है, ठीक है भाई, कोई उल्टा पुल्टा काम नहीं कर देना, ये इन चीज़ों का ध्यान से काम करना। और नीचे टाइम भी लिखा हुआ उतनी अंदर आपने भेज देना है। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखो, मुझे दुआओं में याद रखो। गुड बाय, टेक केयर दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।